Congress ने बयान दिया, उधर केरल के बाद कांग्रेस के अंदर खाने क्या चल रहा है वो भी समझने की जरूरत है। Uttrakhand में करारी हार के बाद पूर्व CM harish rawat ने कल देर रात फेसबुक पोस्ट में कांग्रेस की अंदरूनी राजनीति पर फिर कई सवाल खड़े कर दिए। आलाकमान पर निशाना साधते हुए harish rawat ने लिखा कि रामनगर से चुनाव लड़ना चाहता था, ना चाहते हुए भी पार्टी के सामूहिक फैसले को मानना पड़ा और लाल कुआं से चुनाव लड़ा। मुझे रामनगर से चुनाव लड़ाने का फैसला भी पार्टी का ही था और मुझे रामनगर के बजाय लाल कुआं विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ाने का फैसला भी पार्टी का ही था। मुस्लिम यूनिवर्सिटी की तथाकथित मांग करने वाले व्यक्ति को पदाधिकारी बनाने का फैसला किसका था, इसकी जांच होनी चाहिए। तो Uttrakhand में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं harish rawat, अपनी हार को स्वीकार किया और यह कहा कि अब मैं सबकी खरी खोटी सुनने के लिए तैयार हूं, अब मैं सबकी बात सुनने के लिए तैयार हूं, लेकिन मुझे चुनाव कहां से लड़ना है इसका फैसला आलाकमान ने किया, पार्टी नेतृत्व ने किया। मैं रामनगर से चुनाव लड़ना चाहता था, लेकिन मजबूरन मुझे लाल कुआं से चुनाव लड़ाया गया। पार्टी ने ही फैसला किया था कि पहले मैं रामनगर से पर्चा भरूं, फिर मुझे कहा गया कि मैं लाल कुआं से पर्चा भरूं। उन्होंने कहा कि जिस इलाके में मैंने पांच साल काम नहीं किया है वहां मुझे चुनाव लड़ने क्यों भेज दिया गया। चुनाव लड़ने की सीट अचानक बदली गई, ना चाहते हुए मुझे पार्टी के हिसाब से चुनाव की सीट बदलनी पड़ी, वहां से जाके चुनाव लड़ना पड़ा। मैं रामनगर से पर्चा दाखिल करना चाहता था, लेकिन लाल कुआं से मुझे जबरन चुनाव लड़ाया गया। मैं अपनी हार स्वीकार करता हूं क्योंकि मेरे नेतृत्व में Uttrakhand का चुनाव लड़ा गया, लेकिन कहीं ना कहीं पार्टी नेतृत्व की वजह से भी बहुत सारी तब्दीलियां हुई, बहुत सारे परिवर्तन हुए, जिसका खामियाजा मुझे भुगतना पड़ा, जिसका असर मेरे चुनावों पर पड़ा है। तो harish rawat बड़े नेता हैं कांग्रेस के, Uttrakhand में बड़े पदों पर रहे हैं, मुख्यमंत्री भी रहे हैं और कांग्रेस की तमाम बड़ी कमेटियों का हिस्सा रहे। अब उन्होंने जो बातें कही हैं, इन्होंने ट्विटर पर सभी को टैग करते हुए लिखा है। और जब वो हारे, उनकी हार के बाद उन्होंने क्या कुछ कहा था, पहले आपको वो सुनवाते हैं, फिर आगे की खबर।
अकेले गांधी से नहीं होता, हमको सबको अपने अपने स्तर पर जिम्मेदार होना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा, अपने अपने ग्रासरूट को मजबूत करना पड़ेगा। आखिर हमारे पास इतने लीडर तो हैं कि जो सब कॉन्स्टिट्यूंसीज में हैं, जब चुनाव के वक्त में है तो और वक्त भी तो है, विधानसभा में है, लोकसभा में है, तो वो लोग अपने को रिस्पॉन्सिबल माने, अपने अपने क्षेत्रों में कांग्रेस को मजबूत करें, लाएं, अपने लिए संघर्ष पैदा करें। यदि harish rawat अपने लिए संघर्ष पैदा नहीं कर पाया तो उसके लिए अब दूसरे पर दोष देने से थोड़ी काम चलेगा।
और कांग्रेस की पांच राज्यों में करारी हार के बाद बदलाव की फिर से मांग उठ रही है, लेकिन हर बार की तरह नेतृत्व परिवर्तन पर बात नहीं बन पाई, यानी कि सोनिया गांधी ही कांग्रेस के अंतरिम अध्यक्ष बनी रहेंगी। और यह फैसला कांग्रेस वर्किंग कमेटी की कल हुई मीटिंग में हुआ है। पार्टी की मीटिंग में हार के बाद मंथन को लेकर बात हुई, जिसके लिए पार्टी का चिंतन शिविर होगा। लेकिन इन हार के बाद harish rawat से लेकर जी ट्वेंटी थ्री नेता सवाल उठा रहे हैं, मगर फिलहाल कमान सोनिया के ही हाथों में रहेगी। यानी चुनाव हार जाए, पार्टी टूट जाए, प्रदर्शन खराब हो जाए, लेकिन कमान तो रहेगी गांधी परिवार के पास ही।
पद से, प्रतिष्ठा से, पावर से मोहभंग कांग्रेस पार्टी के लीडर्स का नहीं हो पा रहा है और गांधी परिवार अभी भी पार्टी की कमान छोड़ने को तैयार नहीं है। हर बार यही होता है, चिंतन शिविर होता है, कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक होती है और हर नेता ये कहते हैं कि सोनिया गांधी नेतृत्व करें, राहुल गांधी नेतृत्व करें, प्रियंका गांधी नेतृत्व करें। गौरव श्रीवास्तव मेरे सहयोगी इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ रहे हैं। गौरव, गांधी परिवार पद और प्रतिष्ठा से उसका मोह भंग हो नहीं पा रहा है, चाहे प्रदर्शन कितना खराब हो जाए पार्टी का।
देखिए, हालाँकि आपकी बातों से कॉन्ट्रेरी कल सोनिया गांधी और उत्तर प्रदेश की प्रभारी प्रियंका गांधी ने कहा था कि अगर वो पार्टी चाहती है तो वो लोग पद छोड़ने के लिए तैयार है, लेकिन इस बात को लेकर सहमति नहीं बन पाई, क्योंकि देखिए कांग्रेस के जो संगठन में चुनाव की जो प्रक्रिया है वो शुरू हो चुकी है और अगस्त के आखिरी और सितंबर की शुरुआत तक पार्टी का नया अध्यक्ष चुना जाना है। ऐसे में सोनिया गांधी जो कि अभी सिर्फ कार्यकारी अध्यक्ष हैं, ऐसे में ये मानकर नहीं चल सकते हैं कि जाहिर तौर पर अभी अध्यक्ष पद में कोई बदलाव होता सीडब्ल्यूसी में। हार को लेकर मंथन जरूर था और कुछ चीजें स्वीकार भी की गई, खास करके जैसे कैप्टन अमरिंदर सिंह को काफी देर से हटाना, जब तक कि कांग्रेस पूरी तरह से पंजाब में डैमेज हो चुकी थी। इस बात को जो सूत्रों से जानकारी मिली कि सोनिया गांधी ने खुद स्वीकार किया कि उन्होंने ही कैप्टन अमरिंदर को हटाने में देर की, अन्यथा और ज्यादा समय जो है वो नए मुख्यमंत्री के चेहरे को मिला होता और शायद प्रदर्शन बेहतर होता।
जी। ठीक है, ओके,
वहीं हरीश
ठीक है गौरव, बहुत बहुत शुक्रिया इस अपडेट के लिए आपका।
बैठक के बाद निशाने पर लिया और उन्होंने कहा कि उन्होंने सिर्फ पार्टी।
आप देख रहे हैं times now Navbharat, खबरें यहां लगातार जारी हैं।